चलिए 18 जून 2022 current affairs की कॉपी निकाल लीजिएगा और शुरुआत करेंगे लेह से। तो केंद्र शासित प्रदेश है लद्दाख, इसमें स्थित लेह स्थल पर ग्यारह हज़ार पाँच सौ बासठ फीट की ऊंचाई पर स्थापित हुआ है मोबाइल डिजिटल मूवी थिएटर और इसका उद्घाटन जो है वो 22 अगस्त 2021 को किया गया। लेह के पलदान इलाके में स्थित यह मूवी थिएटर विश्व में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थापित मूवी थिएटर है और लद्दाख में स्थापित होने वाला पहला मूवी थिएटर है। तो बड़ी बात यह है कि विश्व में आपका सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थापित मूवी थिएटर है लेह में जो है। लिखने की आवश्यकता है नहीं। नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, उत्तर प्रदेश स्थित उत्तर प्रदेश स्थित वाराणसी शहर वाराणसी शहर में शीघ्र ही रोपवे की सेवा, शीघ्र ही रोपवे की सेवा शुरू की जाएगी। शीघ्र ही रोपवे की सेवा शुरू की जाएगी। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, उत्तर प्रदेश में स्थित आगरा शहर, उत्तर प्रदेश में स्थित आगरा शहर वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम वाला, वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम वाला देश का पहला शहर बना है, देश का पहला शहर बना है। नेक्स्ट है, जामताड़ा के बारे में बात करें तो एक समय था जामताड़ा जो है सिर्फ साइबर ठग के लिए जाना जाता था और आज की स्थिति ये है कि जामताड़ा जो है लगातार इंक्रीज़ कर रहा है और किसी और चीज़ के लिए जाना जा रहा है। और वो चीज़ ये है कि प्रत्येक गांव में सामुदायिक पुस्तकालय मतलब लाइब्रेरी वाला भारत का पहला जिला बन गया है। अप्रैल 2022 की बात है। लिखिएगा, झारखंड में स्थित यह जिला जामताड़ा, झारखंड में स्थित जामताड़ा जिला, झारखंड में स्थित जामताड़ा जिला, झारखंड में स्थित जामताड़ा जिला प्रत्येक गांव में सामुदायिक पुस्तकालय, प्रत्येक गांव में सामुदायिक पुस्तकालय वाला भारत का, वाला भारत का पहला जिला, वाला भारत का पहला जिला बन गया है, बन गया है, पहला जिला बन गया है। नेक्स्ट है, भारतीय रेलवे द्वारा मणिपुर राज्य में, भारतीय रेलवे द्वारा मणिपुर राज्य में, मणिपुर राज्य में विश्व का सबसे ऊंचा, विश्व का सबसे ऊंचा करीब 141 मीटर के आसपास, विश्व का सबसे ऊंचा करीब 141 मीटर घाट रेलवे पुल, घाट रेलवे पुल बनाया जा रहा है, रेलवे पुल बनाया जा रहा है, बनाया जा रहा है।
नेक्स्ट है, नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, इंदौर के बारे में बात करें तो मध्य प्रदेश में स्थित, मध्य प्रदेश में स्थित इंदौर शहर, मध्य प्रदेश में स्थित इंदौर शहर स्वच्छ सर्वेक्षण 2021, स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के तहत भारत का, के तहत भारत का पहला, के तहत भारत का पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है, वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है। नेक्स्ट है state institute of forensic sciences, state institute of forensic sciences, इसका उद्घाटन लखनऊ में किया गया, इसका उद्घाटन लखनऊ में किया गया। सुजल के बारे में बात करें तो हाल ही में हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री ने जल संरक्षण के लिए पायलट प्रोजेक्ट सुजल शुरू किया है। तो है तो फिलहाल हरियाणा का, लेकिन इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये आपका पानी से रिलेटेड है। लिखिएगा, हाल ही में हरियाणा राज्य के, हाल ही में हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री, हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री ने, ने जल संरक्षण के लिए पायलट, जल संरक्षण के लिए पायलट प्रोजेक्ट, पायलट प्रोजेक्ट सुजल शुरू किया है, सुजल शुरू किया है। नेक्स्ट है, अभी हाल ही में सावा झील जो है वो चर्चा में आई है और ये आपका जीएस के पोर्शन में भी पूछा जा सकता है क्योंकि सावा झील हमेशा, अ, एग्जामिनेशन में पूछी जाती है अक्सर ही। तो चर्चा में क्यों आई है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो हाल ही में इराक की जो सावा झील है वो जल संकट से सूख गई है। लिख लीजिएगा, पूछा तो वैसे ही जाएगा कि सावा झील कहाँ पे स्थित है, तो इराक में स्थित है। लिखिएगा, हाल ही में इराक की सावा झील, इराक की सावा झील जल संकट से, जल संकट से सूख गई है, सूख गई है। पृथ्वी टू का सफल परीक्षण किया गया, कल इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था, बहुत अच्छे से बात की थी और इससे रिलेटेड काफ़ी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने बात की थी। होपफुली सभी लोगों को याद होगा। नेक्स्ट है, हाल ही में भारत, इजराइल, यूएई और हाल ही में भारत, इजराइल, यूएई और अमेरिका ने, अमेरिका ने एक नया समूह, अमेरिका ने एक नया समूह आई टू यू टू बनाया है, आई टू यू टू बनाया है।
नेक्स्ट है, हाल ही में मुंबई हवाई अड्डा, हाल ही में मुंबई हवाई अड्डा हाइब्रिड बिजली परियोजना शुरू करने वाला, हाइब्रिड बिजली परियोजना शुरू करने वाला पहला हवाई अड्डा बना है, पहला हवाई अड्डा बना है। हाल ही में मुंबई हवाई अड्डा हाइब्रिड बिजली परियोजना शुरू करने वाला पहला हवाई अड्डा बना है। नेक्स्ट है, आरती प्रभाकर के बारे में बात करें तो हाल ही में आरती प्रभाकर जी को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में, अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया जाएगा, नियुक्त किया जाएगा, नियुक्त किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है, कुछ युद्धाभ्यास हैं वो लिख लीजिएगा। एक्वरिन भारत मालदीव के बीच होता है। एक्वरिन नामक युद्धाभ्यास भारत और मालदीव के मध्य होता है। पासेक्स के बारे में लिख लीजिएगा, भारत रूस के बीच में होता है। अभी ये 14 जनवरी 2022 को हुआ भी है। पासेक्स भारत रूस के बीच होता है। शक्ति लिख लीजिएगा, भारत फ्रांस के बीच में होता है। सूर्य किरण लिख लीजिएगा, भारत नेपाल के बीच होता है। सूर्य किरण भारत नेपाल के बीच होता है। मित्र शक्ति के बारे में लिख लीजिएगा, मित्र शक्ति के बारे में लिख लीजिएगा, भारत श्रीलंका के मध्य होता है। लास्ट टाइम जो हुआ था वो अक्टूबर में हुआ था 2021 में। तो मित्र शक्ति भारत श्रीलंका के मध्य होता है। जिमेक्स लिख लीजिएगा, भारत जापान के मध्य होता है, भारत जापान के मध्य। नेक्स्ट है, ऑपरेशन गंगा के बारे में बात करें तो ये अभी एग्जामिनेशन में पूछा भी गया था 12 जून 2022 को। वैसे तो इसको कितनी बार पढ़ाया गया आप लोगों को उसकी आ, कोई लिमिट ही नहीं, मुझे लग रहा है कम से कम 25-30 बार तो पता है गया होगा इस चीज़ के बारे में। और ये ऐसा प्रश्न था जो कोई भी कर सकता था, ऐसा नहीं कि मैंने पढ़ाया तो आप लोगों को आता होगा। ये ऑपरेशन गंगा इतना ज़्यादा चर्चा में था तो सभी लोगों को आता ही होगा, ठीक है। तो ऑपरेशन गंगा भारत, भारत द्वारा यूक्रेन में फंसे, भारत द्वारा यूक्रेन में फंसे भारतीय नागरिकों के बचाव के लिए, भारतीय नागरिकों के बचाव के लिए शुरू किया गया था। नेक्स्ट है, वरुण के बारे में बात करें तो वरुण 2022 जो है भारत और फ्रांस के बीच में एक नौसैन्य अभ्यास है। लिखिएगा वरुण 2022 भारत और फ्रांस के बीच में एक नौसैन्य अभ्यास है। युद्ध अभ्यास लिख लीजिएगा, ये भारत और अमेरिका के मध्य एक, अ, युद्ध अभ्यास है, सैन्य अभ्यास है। लिखिएगा युद्ध अभ्यास भारत अमेरिका के बीच एक सैन्य अभ्यास है। ये आपका पिछली बार जो हुआ था वो करीब अक्टूबर 2021 में हुआ था और अलास्का यूएसए में हुआ था। ठीक है, तो होपफुली चीज़ें समझ में आई होंगी आप लोगों को। चलिए eighteen of June 2022 current affairs की क्लास के लिए इतना ही।